आज का जो लेसन है that is प्रेसी Writing, ये आपके ग्रामर का पोर्शन है और ये बहुत डिफ़िकल्ट नहीं है लेकिन बहुत आसान भी नहीं है। इसके लिए आपको ठीक ठाक प्रैक्टिस करनी पड़ती है। आइए जी हम देखते हैं प्रेसी Writing क्या है। यहाँ हम इसको कहते हैं comprehension of a passage. Comprehension के मायनी है अंडरस्टैंडिंग, यानी आप को जो पैराग्राफ दिया जाता है आप उसको रीड करते हैं और उसको कॉम्प्रीहेंड करते हैं, उसको अंडरस्टैंड करते हैं, समझते हैं कि ये क्या है, किसके बारे में है और इसके अंदर कौन सा मटेरियल मौजूद है। फिर प्रेसी Writing क्या है? प्रेसी Writing वो प्रोसेस है जिसमें आप पहले पैराग्राफ को कॉम्प्रीहेंड करते हैं, अंडरस्टैंड करते हैं, फिर उसको उसकी आप उस पैराग्राफ की आप समरी बनाते हैं, टाइटल देते हैं उस पैराग्राफ को और जो क्वेश्चंस आपसे पूछे गए थे उनको उनका आंसर देते हैं। इस सारे जो प्रोसेस है इसको हम कहते हैं जी प्रेसी Writing. आज हम सीखेंगे कि प्रेसी Writing का जो क्वेश्चन है उसको अटेम्प्ट करने से पहले आपको कौन-कौन से रूल्स को माइंड में रखना चाहिए, कौन-कौन से रूल्स ज़रूरी हैं एक अच्छी प्रेसी Writing के लिए। सबसे पहली बात तो ये कि आप आ, के पेपर में जो पैराग्राफ दिया गया है उसको कम अज़ कम तीन दफ़ा ज़रूर रीड करें, तीन दफ़ा से कम नहीं, क्योंकि हो सकता है वो आपको पहली दफ़ा में समझ ना आए या आप उसको ठीक तरह से अंडरस्टैंड ना कर पाएँ। सो पहली बात जो आपने याद रखनी है वो ये है कि कम अज़ कम आपने पैराग्राफ को तीन मरतबा पढ़ना है। फिर पैसेज में जितने भी इम्पोर्टेंट पॉइंट्स आपको लग रहे हैं कि जी ये इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं, उनको आप अंडरलाइन कर लें। ठीक हो गया। कभी कभार इस तरह से भी होता है कि हमने हम पहले क्वेश्चंस को पढ़ लेते हैं, पैराग्राफ पढ़ने से पहले हम पहले क्वेश्चंस को पढ़ लेते हैं और फिर पैराग्राफ को पढ़ते हैं। और कुछ लोग इस तरह से भी करते हैं कि पहले पैराग्राफ को पढ़ते हैं फिर क्वेश्चंस को पढ़ते हैं। अगर आपने क्वेश्चंस पहले पढ़ लिए हैं तो आप क्या करेंगे कि उन क्वेश्चंस को माइंड में बिठा लें और जब आप तीन दफ़ा रीड कर चुके हैं तो उन उस पैराग्राफ में से जो पॉसिबल आंसर्स आपको नज़र आ रहे हैं उनको अंडरलाइन कर लीजिए। फिर <clears throat> जब तक एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ याद रखिएगा कि क्वेश्चन भी आपने बहुत ही आ, समझदारी के साथ पढ़ने हैं। पहले आप क्वेश्चन को पढ़िए, समझिए कि उसमें क्या पूछा गया है। समटाइम्स ऐसा होता है कि हमें क्वेश्चन गलत समझ आता है तो हम उसका आंसर भी गलत देते हैं। सो आंसर से ज़्यादा ज़रूरी है कि आप क्वेश्चन को अंडरस्टैंड करें कि क्वेश्चन में आपसे क्या पूछा जा रहा है। फिर आपने आपसे रिक्वायर्ड किया जाता है कि आप क्वेश्चन का जो आंसर है वो अपने वर्ड वर्डिंग में लिखेंगे, ठीक है। आपने एज़ it is उस आ, वो जो लाइन है उसको एज़ it is वहाँ पे कॉपी पेस्ट नहीं करना। कोशिश करें कि आंसर्स को हमेशा छोटी छोटी लाइंस में छोटी छोटी फ्रेजेस में लिखें, क्योंकि जितना लंबा आप आंसर लिखेंगे उसमें मिस्टेक्स की उतनी ही ज़्यादा पॉसिबिलिटी होगी। फिर आपका जो आप जो भी टेंस टेंस में आप सेंटेंस लिख रहे हैं वो बिल्कुल ठीक हो। ज़्यादातर जो मिस्टेक्स होती हैं टेंस में वो ये है कि आप पास्ट, प्रेजेंट और फ्यूचर का मिक्सचर बना देते हैं। समझ में नहीं आ रहा होता कि आप आ, बात जो है वो कौन से टेंस में कर रहे हैं। सो, बेहतरीन बात यह है कि आप क्वेश्चन पढ़ लें, आपको क्वेश्चन का टेंस समझ में आ गया। अगर क्वेश्चन पास्ट में है तो आंसर भी आप कोशिश करें कि पास्ट में ही हो, ठीक है। और अगर फ्यूचर में है तो फ्यूचर में लिखें, अगर प्रेजेंट में है तो प्रेजेंट में लिखें। इसी तरह से आ, आपने आंसर शीट पर जो है वो कुछ नहीं लिखना जब तक कि आपको समझ में ना आ जाए कि आप क्या करने जा रहे हैं। आपने बहुत जल्दी में उसको अटेम्प्ट नहीं करना, क्योंकि ये अच्छे खासे मार्क्स का क्वेश्चन है और बहुत इंपॉर्टेंट है। सो, एक चीज़ और, जब आप पैराग्राफ पढ़ रही हैं तो आपने सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को, एक तो आपने क्वेश्चन आंसर्स को माइंड में रखा, उसके अलावा आपने सारे पॉइंट्स को जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स उनको अंडरलाइन कर लें। अगर पैराग्राफ में कोई एग्जांपल्स दी हुई हैं तो उन एग्जांपल्स को आपने छोड़ देना है। और अगर एक ही पैराग्राफ में अननेसेसरीली बहुत लंबी एक ही पॉइंट को डिस्कस किया जा रहा है, ठीक है, अगर आपको थ्री पैराग्राफ्स दिए हुए हैं और एक में बहुत लंबी डिस्कशन है तो उस डिस्कशन को भी आपने शॉर्ट करना है। आपने आ, पूरा जो पैराग्राफ है उसका जिस्ट निकालना है, उसका निचोड़ निकालना है। लेकिन आप जो भी लाइंस चूज़ कर रहे हैं, जो भी कंटेंट निकाल रहे हैं, उसमें कनेक्टिविटी होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि एक सेंटेंस आपने लिखा तो दूसरा सेंटेंस आपने न जाने कहाँ से उठाया कि पहले सेंटेंस जो है वो दूसरे सेंटेंस के साथ मैच नहीं कर रहा। जो इन्फॉर्मेशन है उसमें कनेक्टिविटी होनी चाहिए। इसी तरह से अगर पैराग्राफ में यूज़ हुआ है आई का वर्ड, तो आप चाहे पोइम अटेम्प्ट कर रहे हैं या प्रेसी Writing अटेम्प्ट कर रहे हैं या कुछ भी, तो जब आप आंसर्स लिखेंगे तो आपने आई का वर्ड यूज़ नहीं करना। इसी तरह से जब आप पैराग्राफ को समराइज़ कर रहे होंगे, उसकी समरी लिख रहे होंगे, तो उसमें भी आपने आई का वर्ड यूज़ नहीं करना, आप लिखेंगे ही और the writer says, ठीक है, वरना वो आपकी एक मिस्टेक होती है। आई का मतलब है कि आप अपनी तरफ से कुछ चीज़ लिख रहे हैं और आप उसके राइटर हैं।
सो ये छोटी छोटी मिस्टेक्स हैं जिनको आपने याद रखना है। इसी तरह से मैंने आपसे पहले कहा कि आपसे रिक्वायर्ड किया जाता है, आपसे एक्सपेक्ट किया जाता है कि आप लाइंस को, पैराग्राफ्स को जो भी आप रीराइट कर रहे हैं, दोबारा लिख रहे हैं, वो अपने वर्ड्स में लिखेंगे। सो जब आपने अंडरस्टैंड कर लिया तो उन्हीं वर्ड्स को आपने सिंप्लीफाई कर देना है, चेंज कर देना है, ठीक है। अगर लिखा हुआ है वेल मैनर्ड तो उसको आप गुड कर दें, ठीक है, उसको आप सोबर लिख दें, उसको आप डिसेंट लिख दें, ताकि ऐसा लगे कि आपने ख़ुद से चीज़ें रिप्रोड्यूस की हैं, वो आपने कॉपी पेस्ट नहीं किया। उससे आपके मार्क्स भी कटेंगे और हो सकता है कि पूरी जो प्रेसी है वही कट हो जाए। इसकी इसी तरह से आपने अगर कोई डायरेक्ट चीज़ लिखी हुई है, फॉर एग्जांपल लिखा हुआ है जी Quaid Azam says work work and work, ठीक है, या कोई भी एग्जैक्ट वर्ड्स लिखे हुए हैं और आप उन एग्जैक्ट वर्ड्स को यूज़ करना चाह रहे हैं तो उनको भी आपने इनडायरेक्ट लैंग्वेज में कन्वर्ट कर लेना है, लाइक ही सेज, ठीक है। और इस तरह से आपने जो डायरेक्ट वर्ड्स यूज़ हुए हुए हैं, डायरेक्ट लैंग्वेज यूज़ हुई, उसको आपने इनडायरेक्ट कर लेना है। <clears throat> हाँ जी, एक और बहुत बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि जब आप समरी लिखने लगें तो आपने अपना जो पैराग्राफ है उसकी लाइंस को काउंट कर लेना है। फॉर एग्ज़ाम्पल आपके पास थर्टी लाइंस हैं तो जो उसकी समरी है वो टेन लाइंस की होनी चाहिए, यानी आपके पैराग्राफ का थर्ड पार्ट हो वो समरी जो आप लिख रहे हैं, ऐसा ना हो कि पैराग्राफ से भी लंबी समरी चली जाए। सो आपने ये बातें याद रखनी है, आपने उनको गिन लेना है और उसको डिवाइड करके देख लेंगे कितनी लाइंस आएंगी। उसके बाद जब आप सारा कुछ आपने क्वेश्चन के आंसर्स लिख लिए, आपने प्रेसी भी बना ली, तो जो टाइटल है, टाइटल को बिल्कुल आखिर में रखिएगा, आखिर में दीजिएगा टाइटल को, ठीक है। उसकी वजह ये कि तब तक आप बहुत बेहतर तौर पर समझ चुके होंगे कि जो पैराग्राफ है वो किसके बारे में है। कभी कभार आप बहुत जल्दी में टाइटल लिखते हैं, सो टाइटल जो है वो नुमाइंदगी करे, वो रिप्रेजेंट करे पूरे पैराग्राफ को, किसी एक पैराग्राफ को नहीं, किसी एक लाइन को नहीं, किसी एक चीज़ को नहीं, बल्कि पूरे पैराग्राफ को। ठीक हो गया जी। आ, आप कम अज़ कम एक या दो पैराग्राफ जो है उसको ख़ुद ज़रूर ट्राई करें, ठीक है। और मैं दोबारा से इंपॉर्टेंट चीज़ें आपको बता दूँ, पैराग्राफ को आप तीन दफ़ा पढ़ें और पैराग्राफ का थर्ड पार्ट जो है वो आपने आ, उसकी सम, उस थर्ड पार्ट जो है वो समरी का होगा, यानी जो समरी है वो थर्ड पार्ट हो उस पैराग्राफ का। ठीक है, टेंसेस का ख्याल रखना है, अपने अल्फाज आपने इस्तेमाल करने हैं और आपने टेंसेस में प्रॉब्लम नहीं करनी और जो टाइटल है उसको सोच समझ कर लिखना है। Thank you very much.